दोस्तों, महिलाओं को अक्सर नाजुक माना जाता है। कहा जाता है कि उनके लिए पतला और लचीला शरीर ठीक है, जिसके लिए बहुत ही महिलाएं पतला होने के लिए मेहनत भी करती हैं। लेकिन क्या हो जब महिलाएं bodybuilding करने लगे, तो खासकर जब उस महिला ने इतनी तगड़ी बॉडी बना ली हो जिसे देखकर अच्छे अच्छे मर्द भी शर्मा जाएं। आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही दुनिया की पांच महिला बॉडी बिल्डर्स के बारे में बात करेंगे जिनकी बॉडी को देखकर आप हैरान हो जाओगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके। Dana Lean Belli. Dana Lean Belli college के दिनों से ही फुटबॉल खेला करती थी। फिर उन्होंने अपने लवर के साथ bodybuilding शुरू कर दी। दो हज़ार छह में उन्होंने कंपटीशन में भाग लेना शुरू कर दिया और कई इनाम भी जीते। ये स्कूल में फिजिकल ट्रेनर बन गई और दो हज़ार चौदह तक स्कूल में बच्चों को फिजिकल ट्रेनिंग देती थी। फिलहाल वो अपने पति के साथ जिम में वर्जिश करती है। और तो और दोस्तों, डाना कई सारे सेमिनार और फंक्शंस में जाकर महिला सशक्तिकरण के लिए काम भी करती है। नटालिया कुज़नेत्सोवा। दोस्तों, अब देखिए धरती के आठवें अजूबे को और बताइए कोई इन्हें देखकर ही कैसे कह देगा कि ये किसी महिला का शरीर है। इनका शरीर इतना विशाल और ताकतवर है कि अच्छे अच्छे बॉडी बिल्डर्स के पसीने निकल जाएं। इनकी बॉडी को तो जो भी देखता है वो देखता ही रह जाता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये एक आर्म लिफ्टिंग चैंपियन है और इन्होंने वर्ल्ड डेडलिफ्ट चैंपियनशिप भी जीती है। दोस्तों, नटालिया को लोग रशियन अमेज़न भी कहते हैं और ये उभरती हुई महिला बॉडी बिल्डर्स के लिए प्रेरणा है। चाइना। दोस्तों, इस लिस्ट में चाइना सबसे मशहूर नाम है क्योंकि चाइना को एक bodybuilder से ज़्यादा एक रेसलर के रूप में जाना जाता है और इनका असली नाम जॉन लोर था, जो अपने समय की सबसे दमदार डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर थी। इनके रेसलिंग के दिनों में अच्छे अच्छे मर्द भी इनसे लड़ने से डरते थे। आलम कुछ ऐसा था कि चाइना के विशालकाय शरीर को देखकर लोग ये मानने को तैयार नहीं थे कि ये सच में महिला है। दोस्तों, चाइना दो बार प्लेबॉय मैगजीन के कवर पेज पर आ चुकी है और चाइना बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स की प्रेरणा है। लेकिन चाइना का कहना है कि मुझे मेरा शरीर अच्छा नहीं लगता और ऐसा लगता है कि मैं किसी और के शरीर में हूँ। दोस्तों, हम आपको बता दें कि बीस अप्रैल दो हज़ार सोलह को इनकी मौत हो गई और पोस्टमार्टम में पाया गया इनकी मौत ड्रग्स की ओवरडोज से हुई है। अलीशा यंग। दोस्तों, ये पैंतीस साल की महिला एक अमेरिकन Female body builder है जिनके पिताजी एक रिटायर्ड bodybuilder थे। ये वजह है कि अलीशा ने महज पंद्रह साल की उम्र में अपने पिता की देखरेख में बॉडी बनाना शुरू कर दिया। सन उन्नीस सौ चौरासी में जन्मी ये महिला बॉडी बिल्डर्स की दुनिया में अब तक बहुत से खिताब जीत चुकी है, जिनमें से दो हज़ार सत्रह का I F B B rising phoenix championship award भी शामिल है। और भी कई अवार्ड इन्होंने जीते हैं जिनकी गिनती ही नहीं है, लेकिन अभी भी इनकी bodybuilding में करियर जारी है। आगे न जाने कितने अवार्ड जीतेंगी। ब्रिजिता ब्रेजोविक। दोस्तों bodybuilder चौदह साल की उम्र में जिम जाने लगी थी और उस समय ये अपने बॉयफ्रेंड के घर का जिम इस्तेमाल करती थी। धीरे धीरे इनका जिम से प्यार पागलपन की हद तक बढ़ गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि इनकी बॉडी इतनी खतरनाक हो गई। दोस्तों कई सारे चैंपियनशिप जीतने के बाद इन्होंने दो हज़ार तेरह में रिटायरमेंट ली और आज भी ब्रिजिता से कई मशहूर पुरुष bodybuilder डरते हैं। दोस्तों आपको ये भी बता दें कि ब्रिजिता कराटे में ब्लैक बेल्ट है और बॉक्सिंग भी करती है। फिलहाल ये पर्सनल ट्रेनर के रूप में काम करती है और अपने bodybuilding करियर से बहुत खुश है। साथ ही ब्रिजिता के पास चार तरह की भाषाओं का ज्ञान भी है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज आपने देखा कैसे अगर महिलाएं चाहें तो किसी भी रूप में पुरुषों को पीछे छोड़ सकती है, चाहे वो bodybuilding ही क्यों ना हो। तो कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिए।